Hello friends, welcome back to our channel Rajni Bee Fashion. आज की इस वीडियो में सिंपल प्लाजो की कटिंग एंड स्टिचिंग करेंगे। सिर्फ डेढ़ मीटर कपड़े में से ये प्लाजो बनाएंगे, आप इसे पजामा भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ मीटर कपड़े को फोर फोल्ड में रख लिया है और आप देख सकते हो अर्ज की साइड से हम निशान लगाएंगे। एक इंच मैंने छोड़ दिया है मोहरी के लिए। अब लगाएंगे लंबाई का निशान। तो लंबाई हमारी है यहाँ पे साढ़े छत्तीस इंच। साढ़े छत्तीस इंच लंबाई का निशान लगाने के बाद दो इंच ले लेंगे नेफा के लिए। फुल लास्टिक प्लाजो बनाएंगे इसे विदाउट पॉकेट। तो इन दोनों लाइनों को सीधा कर लेंगे। अब लगाएंगे हिप साइज का निशान। तो जितना आपका हिप साइज है उसका फोर्थ भाग लेके और उसमें दो ढाई इंच और एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे और यहाँ पर निशान लगा लेंगे। तो हमारा फुल हिप साइज है साढ़े बारह इंच और इसमें दो इंच मैंने और एक्स्ट्रा ले लिया है, साढ़े चौदह इंच पे निशान लगा लिया है। अगर आपका कपड़ा यहाँ पे ज़्यादा है तो आप तीन इंच भी ले सकते हो। अब लेंगे आसन की लंबाई। तो जितना हमारा हिप साइज है उसका फोर्थ भाग लेके हम आसन की लंबाई ले लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमें साढ़े बारह इंच पे ही आसन का निशान लगाना है, लेकिन बाई मिस्टेक मैंने यहाँ पे साढ़े ग्यारह इंच पे निशान लगा दिया। और ये मुझे जब याद आया, जब मैंने कटिंग कर ली उसके बाद मेरा थोड़ा ध्यान गया कि मैंने ये कम लिया है शायद आसन। अब यहाँ से हम दो इंच पे मार्किंग करेंगे। इसमें हम लगाएंगे म्यानी। तो म्यानी हम इस तरीके से लगाएंगे, ऊपर तक सीधा इसे मिला लेंगे। इसमें कोई भी क्रोच एरिया की शेप नहीं डालेंगे, सीधा ऐसे मिला लेंगे हल्का सा तिरछा लेते हुए। अब मोरी का निशान लगाएंगे तो दस इंच मोरी रखेंगे रेडी और ग्यारह इंच मार्किंग कर लेंगे, एक इंच सिलाई में चला जाएगा। अब सेफ पट्टी की हेल्प से यहाँ से इस तरीके से मिला लेंगे। अब ऊपर की साइड से हाफ इंच का हम डाउन देंगे। अगर आप चाहो तो उसे दे सकते हो और अगर नहीं देना चाहते हो तो सीधा भी रख सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से हाफ इंच का डाउन दिया है फ्रंट साइड में। ये कपड़ा हमारा फोर फोल्ड में रखा हुआ है, तो ऊपर की दो साइड को हम उठाएंगे और फ्रंट साइड के लिए कटिंग कर लेंगे। नीचे वाली जो दो साइड बचेंगी उन पे हम बैक आसन को बढ़ाएंगे। तो तीन से साढ़े तीन इंच यही बढ़ा सकते हो आप, और यहाँ से इस तरीके से मिला लेंगे तो इससे हमारा बैक आसन बढ़ जाएगा। अब मेन इसमें जो हमारी मिस्टेक हुई है वो हुई है आसन में, तो मैं बता दूंगी। आसन में हमने डेढ़ इंच कम ले लिया था गलती से। लास्ट में मैं उसे आपको बढ़ाना बता दूंगी किस तरीके से बढ़ा लेना है। अगर बाई मिस्टेक आपसे भी ये गलती हो जाती है तो इसीलिए मैंने ये वीडियो अपलोड कर ली है, नहीं तो मैं ये वीडियो अपलोड भी नहीं करती क्योंकि इसमें मुझे पता है गलती हुई है, आसन मैंने छोटा लिया है। तो चलिए पहले म्यानी निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे हमने डबल कपड़े को ले लिया है, फोर फोल्ड में था, दो कपड़े हमने निकाल दिए हैं। अब इसे एक बार और फोल्ड कर लिया है। इसमें से म्यानी की कटिंग करेंगे। तो म्यानी की कटिंग हम आसन से नाप के कर लेंगे।
तो देखिए पहले तो नीचे सीधी लाइन खींच लेंगे एक, और उसके बाद आसन की लंबाई देखेंगे। तो मैं ऐसे तिरछा करके इंच टेप को रख रही हूँ तो इसकी लंबाई आ रही है साढ़े बारह इंच। अगर हम सीधा रखते तो आसन की लंबाई थोड़ी कम थी। यहाँ पे मैंने हाफ इंच बढ़ा के मार्किंग कर ली है। तो देखिए हाफ इंच इसलिए बढ़ाया क्योंकि नीचे से हल्की सी म्यानी को शेप देते हैं। म्यानी की चौड़ाई मैंने ली है तीन इंच, ढाई से तीन इंच इसकी चौड़ाई ले सकते हो। ओपन होके ये छः इंच हो जाएगी। अब यहाँ से हल्की सी शेप देंगे, इसीलिए मैंने आधे इंच एक्स्ट्रा लिया है लंबाई में। तो चलिए पहले म्यानी की कटिंग कर लेते हैं। म्यानी की कटिंग कर ली है, अब इसे ओपन करेंगे तो ये देखिए ओपन होने के बाद हमारी छः इंच की म्यानी बनी है। अब इसे यहाँ पे इस तरीके से जॉइंट करना है। तो जॉइंट कैसे करना है चलिए वो भी बता देती हूँ। तो देखिए दोनों आसन को इस तरीके से पकड़ के ओपन करेंगे। एक साइड हमारी फ्रंट साइड हो गई और एक बैक साइड। तो एक म्यानी हमारी यहाँ पे अटैच हो जाएगी बैक साइड में, और जो दूसरी वाली म्यानी है वो फ्रंट साइड में अटैच हो जाएगी। देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा आसन की लंबाई बहुत कम दिख रही है अभी, क्योंकि यहाँ पे डेढ़ इंच आसन की लंबाई मैंने कम ली है, तो इसलिए वीडियो को फुल वॉच करना। अब जो हम आसन की शेप डालेंगे वो इस तरीके से ज़्यादा अंदर की साइड तो लेके डालेंगे नहीं, हल्की सी इस तरीके से शेप लेते हुए डालेंगे। तो देखिए इस तरीके से आसन की सिलाई डालेंगे। अब जी यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है नीचे से ज़्यादा शेप दिख रही है, उसे आप कट कर सकते हो या फिर ऐसे ही छोड़ सकते हो। साइड से निकले हुए दो कपड़ों में से हमने म्यानी बना ली और दो कपड़े हमारे बचे हुए थे। उन दो कपड़ों में से मैंने दो इंच की पट्टी कट करके यहाँ पे अटैच कर ली है। तो इससे हमारा आसन बढ़ जाएगा, जो हमारा फोल्डिंग में जाएगा नेफा के लिए इसमें से चला जाएगा, तो हमारी आसन की लंबाई ठीक रहेगी। अब जो हमारी कम हुई थी यहाँ पे हमारी कंप्लीट हो गई है। अब मैं एक बार आपको बता देती हूँ किस तरीके से आसन की लंबाई लेनी है। जैसे हमारा हिप साइज है उसका फोर्थ भाग है साढ़े बारह इंच, तो साढ़े बारह इंच ही हमें आसन की लंबाई लेनी है। तो मैं एक बार यहाँ पे लगा के दिखा रही हूँ। ये देखिए मैंने इतना कम लिया था आसन। अभी तो मैंने ऊपर कपड़ा ज्वाइंट कर लिया, हमारा कंप्लीट हो गया है, लेकिन मैं जहाँ से हमने निशान लगाए वहीं से लगा के बता रही हूँ। साढ़े बारह इंच हमारा हिप साइज है और दो इंच हमने एक्स्ट्रा लिया था यहाँ पे लूजिंग मार्जिन के लिए। यहाँ पे आप तीन इंच भी ले सकते हो अगर आपका कपड़ा ज़्यादा है तो। और जितनी हमारी हिप साइज का फोर्थ भाग है उतना ही हमें आसन की लंबाई लेनी है। तो आसन की लंबाई भी हमें साढ़े बारह इंच ही लेनी है। ये मैं आपको बार बार बता रही हूँ, कहीं आप अपने आसन की लंबाई कम ले लो और फिर आपका आसन छोटा हो जाए। और मेरे लिए तो वैसे भी एक तरीके से अच्छा ही रहा है, क्योंकि अगर मैंने ऊपर कपड़ा ज्वाइंट कर लिया है तो मेरी मोरी में कपड़ा एक्स्ट्रा मिल गया है मुझे फोल्डिंग के लिए। जब मुझे मोरी में अटैच करना पड़ता ऊपर हमारा आसन सही होता तो। तो ये देखिए दो इंच हम छोड़ेंगे नेफा के लिए।
ये नेफा हो गया। अब यहाँ से हम लंबाई का निशान लगा लेंगे। लंबाई रखेंगे साढ़े छत्तीस इंच, बाकी बचा कपड़ा हमारा मोहरी में फोल्ड हो जाएगा। तो इसमें आपकी कहीं पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर बाई मिस्टेक आपसे भी आसन कम कट जाता है तो इस तरीके से आप आसन को बढ़ा सकते हो और जो बचेगा कपड़ा उसे मोहरी में फोल्ड कर सकते हो, या फिर आपने मोहरी में पहले ज़्यादा लिया है तो उसे निकाल भी सकते हो नीचे से मोहरी में से। अब हमने लास्टिक लिए अपने साइज के हिसाब से, यहाँ पे इसे रख के नेफा फोल्ड कर लेंगे। तो हर चीज़ मैंने डिटेल में बता दी है। वैसे भी इस वीडियो में थोड़ा कन्फ्यूजन क्रिएट हो गया है, अगर आपको कन्फ्यूजन लगे कोई भी तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। तो यहाँ पे मैंने नेफा को भी कंप्लीट कर लिया है। अब इसकी मोहरी फोल्ड कर लेंगे। तो जितना कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा बचा उसे हम मोहरी की फोल्डिंग में ले लेंगे। तो यहाँ पे मैंने मोहरी फोल्ड कर ली है दोनों साइड की। अब यहाँ से आसन की सिलाई को लगा लेंगे। तो देखिए फुल प्लाजो हमारा बनके रेडी हो गया है। अब इसका मैं आसन नाप के दिखाती हूँ आपको। आसन हमारा एकदम परफेक्ट आया है। साढ़े बारह इंच हमें आसन चाहिए था रेडी, साढ़े बारह इंच हमारा फ्रंट आसन है और ये देखिए बैक आसन हमारा है साढ़े चौदह इंच। इसकी लंबाई भी हमारी परफेक्ट है साढ़े छत्तीस इंच। तो इस तरीके से आपसे भी अगर कोई मिस्टेक हो जाती है कटिंग के टाइम तो इस तरीके से उसे सुधार सकती हैं। तो ये देखिए फाइनल लुक, बिल्कुल प्लाजो जैसा लुक आता है। एक बार मैंने इसकी वीडियो और डाली थी, उसमें मैंने म्यानी नहीं लगाई थी, तो उस पर कमेंट आए थे ये प्लाजो नहीं है पजामा है, तो इसे कुछ भी बोल लीजिए।